इसका नाम शशि रखते हैं।
क्या समधी जी, शशि लड़कियों का नाम है, क्लास के बच्चे इसे चिढ़ाएँगे ना।
हाँ शशि की जगह कोई चची, शशि या शुशु बोलेगा तो?
हाँ इसीलिए इसका नाम गणेश रखते हैं।
अरे समधी जी बच्चे की काया तो देखो दुबला पतला है एकदम। गणेश जी तो मज़बूत कद काठी के थे। अपना बच्चा तो सिंगल हड्डी है। आ, ये नाम जमेगा नहीं इस पर।
हाँ भैया की बेटी का नाम थोड़ा मॉडर्न रखती हैं, जैसे रॉकी।
रॉकी रॉकी तो हमारे डॉग का नाम है। अगर ऐसा ही नाम रखना है तो शेरू रख लो।
आप लोग कुछ भी बोल रहे हैं।
अरे कुछ भी बोलना रॉकी बोलने से तो बेहतर ही है ना।
किरण और रवि को पहला बच्चा हुआ था। दोनों के ही परिवार वाले उस बच्चे का नाम रखने के लिए पूरा ज़ोर लगा रहे थे। तीन महीनों से ये लड़ाई चल रही थी, मगर कोई भी एक ढंग का नाम नहीं रख पाए थे। किरण और रवि इस बात से बहुत परेशान थे, लेकिन परिवार के लोगों के सामने कुछ बोलते भी नहीं थे।
दामाद जी पे गया है बेटा, उनका नाम रवि है तो इसका नाम शनि रख देते हैं। शनि देव रवि यानी सूर्य के ही तो बेटे थे ना।
अरे समधन जी आपने अकल चोर बाज़ार में बेच दी है क्या? शनि कैसा नाम है? ऐसे तो आप आगे आने वाले बच्चों के नाम साढ़े साती और दैया रख देंगे।
हैं? अरे जबान संभाल कर बात कीजिए।
और आप भी जबान संभाल कर नाम बताइए। शनि नाम रखोगी तो कोई भी इस पर तेल डालकर चला जाएगा।
किरण के सब्र का बाँध टूट रहा था। बच्चे पे पहला हक उसकी माँ का होना चाहिए, है कि नहीं? नाम मुझे रखना था, लेकिन सब लोग मिलकर नाम रखना चाहते हैं। ऐसा लग रहा है कि सब लोग लूडो खेल रहे हैं। कौन पहले नाम रखेगा बच्चे का?
बात तो सही कह रही हो तुम, लेकिन तुमने क्या नाम सोचा है किरण?
टाइगर।
अरे यार किरण, माना कि तुमको टाइगर श्रॉफ पसंद है, पर बच्चे का नाम थोड़ी ना रख देंगे। ऐसे तो मुझे मोगेम्बो पसंद है तो क्या बच्चे का नाम मोगेम्बो रख दूँगा?
हाँ हाँ मोगेम्बो नाम ही रख देते हैं। देखो तो सुन के मोगेम्बो खुश भी हो गया।
अरे मज़ाक छोड़ो। देखो, मैं पंडित को बुला रहा हूँ, सबको इकट्ठा करके एक नाम डिसाइड कर लेंगे, ठीक है? पंडित जी घर आते हैं और उनके साथ सब बच्चे का नाम रखने के लिए इकट्ठा हो जाते हैं।
पंडित जी, वैसे तो नाम हम सोच चुके हैं, लेकिन आप भी कोशिश कर ही लीजिए।
नाम तो हम भी सोच चुके हैं, दिग्विजय नाम रखेंगे।
ऐसा नाम रखो जो मुँह में ना अटक जाए, कोई ऐसा नाम हो जो झट से मुँह से निकले।
तो ऐसा करते हैं, दांत नाम रख देते हैं, जल्दी से मुँह से निकलेगा ना।
<laughs> चुप हो जाओ बेटा, मुँह से दूध जैसी बातें नहीं निकाल सकते तो कम से कम गोबर जैसी बातें भी मत निकाला करो।
यजमान लड़िए मत, काम खत्म करना है और मुझे और भी दान लेने अ, अ, मेरा मतलब है नाम रखने जाना है। अभी सुबह से एक बच्चे का नाम मुन्नी रख कर आया हूँ।
हैं? अरे पंडित जी, ये तो नाम ही बदनाम है। ऐसा नाम रखते हैं अगर आप तो रहने ही दीजिए।
अरे नहीं नहीं, उनका बजट कम था, बजट बढ़ता तो नाम भी बड़ा रख देता।
यार विकी नाम रख देते हैं ना। अरे यार, आप ये रॉकी, विकी, आलू टिक्की, काजू चिकी जैसे नाम क्यों रखना चाहती हो इसका? ये बच्चा है, कोई खाने की चीज़ थोड़ी ना है। हम इस बच्चे का नाम मनहूस रख देते हैं।
अरे क्यों?
इसके आते ही कितनी लड़ाइयाँ हो रही हैं घर में।
चुप रहो बहू, बच्चे के लिए गुस्से में कुछ भी मत बोला करो।
आप मेरी बेटी से अच्छे से बात कीजिए। हाँ।
हाँ हाँ करती हूँ। श्री श्री एक हज़ार आठ बहु देवी जी, कृपया करके क्रोधित होकर शिशु के बारे में बुरे शब्दों के प्रयोग से बचें।
अरे मेरी लड़की को ताने मत मारिए आप।
तो फिर कोई गाना ही मार दूँ? बताइए कौन सा गाना मारूं? कुछ कुछ होता है, या फिर दिल तो पागल है।
आपसे तो मुँह मिलाना ही बेवकूफ़ी है।
सब लोग नाम को लेकर बहस करने लगते हैं। इस शोर शराबे से परेशान पंडित जी बोल पड़ते हैं।
लड़के का नाम रखने में मत होइए परेशान, मेरे पास है इसका एक समाधान। ना लड़के वालों की ना लड़की वालों की मर्ज़ी चलेगी। नाम बच्चे का वही होगा जो पहला शब्द उसकी ज़ुबान बोलेगी।
सब पंडित जी के इस उपाय को मान लेते हैं और सब बच्चे के आसपास खड़े होकर बोलने का इंतज़ार करते हैं। बच्चा थोड़ी देर में बोल उठता है।
माँ, माँ।
मामा बोला मामा बोला।
तो क्या इसका नाम मामा ही रख दे?
ब, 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 बात तो यही हुई थी कि जो पहली बात बच्चे के मुंह से निकलेगी वही रख देंगे।
बस, पंडित जी ने बच्चे का नाम मामा रख के सबको मामू बना दिया। उस दिन के बाद से उस बच्चे का नाम पड़ गया मामा शर्मा। सब इस नाम पे बहुत पछताए, लेकिन अब पछताए क्या हो जब नाम पड़ गया मामा। शिक्षा, कोई भी जरूरी काम शांति से मिलकर करना चाहिए, वरना अनचाहे परिणाम के साथ समझौता करना पड़ता है।